A very good morning to all of you दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का educationkey86 में। आज हम बात करेंगे बिहार के आत्मनिर्भरता के बारे में। जी हाँ, चूँकि यहाँ पे एक और वैकेंसी के बारे में बात की गई है और बिहार की ये अपकमिंग वैकेंसी में से एक है, लेकिन क्या ये वैकेंसी पेपर में ही रह जाएगी या फिर कहीं इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी जारी किया जाएगा। वैसे यहाँ पे तो एलिजिबिलिटी की बात की गई है कि कौन-कौन से छात्र इसके लिए आवेदन कर सकते हैं और इसकी सैलरी की बात की गई है कि यहाँ पे इतनी सैलरी आपको दी जाएगी, लेकिन कौन-कौन सा जिला इस उद्योग से जुड़ा हुआ है ये जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। और मत्स्य उद्योग को लगभग आज से पाँच साल पहले से ही अपडेट किया जा रहा है, लेकिन अब जाके यहाँ पे नौकरियों की बात की गई है इन सभी उद्योग में। तो चलिए जानते हैं कि कौन-कौन से छात्र एलिजिबल हैं पहले, और अगर आप एलिजिबल हैं तो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, अन्यथा वीडियो छोड़कर आप जा सकते हैं। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबा के, ताकि हर वो अपडेट बिहार से जुड़ी हुई खबरों का आप तक पहुंचा सकें, चाहे आपकी नौकरी से हो या आपके शिक्षा से हो। जी हाँ, आप आगे जाके सारे वीडियोस देख सकते हैं लगातार जितने अभी अपडेट किए गए हैं। जी हाँ दोस्तों, नेक्स्ट चलते हैं यहाँ पे दोस्तों, अब हम इसकी अपडेट पे बिहार क्या बन पाएगा आत्मनिर्भर। तो देखिए, बिहार की अगर क्षमता देखी जाए तो हम आत्मनिर्भर इस तरह से बन सकते हैं कि शायद हमें केंद्र सरकार की मदद की ज़रूरत भी नहीं है। जो मदद के वायदे किए गए हैं बिहार सरकार को देने के लिए कि इतने करोड़ राशि जो है हम लोग बिहार को दान करेंगे बिहार की प्रगति में, आज से पाँच साल पहले आप लोगों ने मोदी जी का एक इलेक्शन में भाषण भी सुना होगा। वैसे वो पैसे अभी तक आए नहीं हैं। नीतीश कुमार जी उस पैसे के लिए गुवाही लगा रहे हैं कि पैसे दिए जाए ताकि बिहार की डेवलपमेंट में हम लोग आगे काम कर सकें, जिसकी वजह से आज वो जुड़े भी हुए हैं, बिहार के जो मुख्यमंत्री हैं आ, केंद्र सरकार से जुड़े हुए हैं। तो खैर वो यहाँ पे मतलब नहीं बनता है, मतलब है यहाँ पे कि जो वैकेंसी निकाली गई है आज के इस अपडेट में, उसके बारे में हमको चर्चा करना है। जी हाँ दोस्तों, एक अपकमिंग वैकेंसीज और बात हो रही है जिसमें कि सौ मत्स्य पदाधिकारियों का नियुक्ति होगा, यानी कि टोटल वैकेंसी यहाँ पे सौ है। जी हाँ, जिसके लिए योग्यता जो है दोस्तों बैचलर इन फिशरीज साइंस अथवा दो दिवसीय diploma in the fisheries science की योग्यता रखने वाले युवकों को इस पद के नियोजन के लिए बुलाया जाएगा। यानी कि दोस्तों यहाँ पे ये क्राइटेरिया अगर आपके पास है तभी आप इस वीडियो को अंत तक अब देखिएगा, अन्यथा वीडियो छोड़कर जा सकते हैं। और जाने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा, ताकि जो छात्र बिहार से जुड़े हुए हैं अगर वो उनको ये न्यूज़ मिलती है तो उनके लिए वेल गुड है, वो भी आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों चलिए बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे इस अपडेट के बारे में। बिहार में मछली उत्पादन के क्षेत्रों में आत्मनिर्भर बनाया जाएगा, इसके लिए एक नए अवसर बहाल किए जाएंगे। ये नए अवसर का है दोस्तों जो यहाँ प्रसार पदाधिकारी, ठीक है, प्रसार पदाधिकारी का पोस्ट है यहाँ पे, जिसके लिए उत्पादन बहुल जिलों में सौ प्रखंडों में अफसर नियुक्त किए जाएंगे। हर प्रखंड में एक अफसर नियुक्त किया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, सभी अफसर यानी कि जो मत्स्य प्रसार होंगे, और आपको बता दें कि पदाधिकार संविधान संविदा के आधार पर बहाल होंगे, यानी कि कॉन्ट्रैक्ट बेसिस ये जॉब है आपका। एक तो बिहार सरकार का यही एक नीति है कि जो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस कम से कम जॉब दे दे रही है, अन्यथा जिनको कॉन्ट्रैक्ट बेसिस जॉब नहीं मिल रहा है उसका तो परमानेंट हो ही नहीं रहा है। राज्य सरकार ने बहाली की मंजूरी भी दे दी है। खास बात यह है कि अफसर अपने अपने प्रखंडों में मछली पालकों को ऑन स्पॉट सभी तरह के तकनीकी जानकारी उपलब्ध कराएंगे, जिसमें कि इकतालीस हज़ार रुपये प्रति माह का मानदेय भी आपको दिया जाएगा। ये पदाधिकारियों को यानी कि जो प्रसार पदाधिकारी हैं इनकी सैलरी इकतालीस हज़ार रुपये होगी। वे अपने क्षेत्र में दोस्तों सभी जितने भी जल क्षेत्र का रिकॉर्ड भी रखेंगे। अपने चरण में दरभंगा, मधुबनी, मुजफ्फरपुर, पूर्वी और पश्चिमी चंपारण इनकी बहाली होगी। तो ये जो क्षेत्र हैं, जिले हैं, ये इन उद्योग से जुड़े हुए हैं। जी हाँ, दरभंगा, मधुबनी, मुजफ्फरपुर, पूर्वी और पश्चिमी चंपारण का। जी हाँ, इस क्षेत्र में सबसे ज़्यादा मछली उत्पादन भी होता है। वैसे इस क्षेत्र में तालाब और जलकरों में बड़े पैमाने पर मछली पालन भी होता है, इसलिए वहाँ के मछली पालकों को ज़रूरी है तकनीकी ज्ञान देना और इन अफसरों को बहाल किया जाएगा ताकि वो उनको तकनीकी ज्ञान दे सके और यहाँ पे मत्स्य पालन के उद्योग को और भी बढ़ावा मिल सके। दरअसल राज्य सरकार मछली उत्पादन में राज्य को आत्मनिर्भर बनाने और बाहर से मछलियों की आपूर्ति कम करने पर काम कर रही है। जी हाँ, तभी हम बिहार जो है यहाँ पे आत्मनिर्भर बन सकेगा। इसके लिए सभी जिला मुख्यालय कार्यालय को प्राथमिकता के आधार पर सशक्त किया गया है। अब देख सकते हैं यहाँ पे जो अपडेट दिया गया है, जितने भी जिलों की यहाँ पे बात की गई है, इन सबको एक लेटर भेजा जा चुका है कि इन अफसरों को मछली पालकों के तालाब पर ही तकनीकी जानकारी उपलब्ध करानी होगी। जी हाँ, उनको जाना होगा, ड्यूटी वहाँ पे देना होगा अपने उन सभी तालाबों पे, और जितने भी उसके करमगर हैं यानी कि जो काम करने वाले लोग हैं, मछली पालक हैं लोग, वो वहाँ पे जाके उनसे सीखेंगे चीज़ों को। ये लोग दोस्तों अपने इलाके से सभी जल क्षेत्र का रिकॉर्ड रखेंगे और आधुनिक मछली पालन का तकनीकी और योजनाओं का प्रसार करेंगे। उसके बाद तालाब या जलकर जो भी होंगे उसमें होने वाली समस्याओं के त्वरित निदान के लिए भी उनको जवाबदेह बनना पड़ेगा। यानी कि क्या अपडेट हो रहे हैं और कितना यहाँ पे बिजनेस हो रहा है, इस चीज़ को लेकर इन सभी पदाधिकारियों को अपडेट देना होगा सरकार को। तो ये एक छोटा सा अपडेट था दोस्तों, जो कि इस वैकेंसी के ज़रिए मैंने आपको, इस नोटिस के ज़रिए मैंने आपको बताया है कि ये वैकेंसी जो है आ सकती है मत्स्य विभाग में, लेकिन यहाँ पे कोई अपडेट नहीं दिया गया है कि कब तक आएगी ये वैकेंसी और ना ही इसके बारे में कुछ बताया गया है। तो हो सकता है कि ये वैकेंसी यहाँ पे निकाली तो गई है सौ पदों की, लेकिन आगे चलकर यहाँ पे इस वैकेंसी को सिर्फ और सिर्फ पेपर में ही छोड़ दिया जाएगा।
मेरा यहाँ पे एक ही मानना है कि सरकार अगर कोई वैकेंसी निकालती है तो उसको ऑफिशियली बताए। जी हाँ, आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट्स पे जाके भी चेक कर सकते हैं। मुजफ्फरपुर, मधुबनी, पूर्वी पश्चिमी चंपारण के, दरभंगा के, इन सभी ऑफिशियल वेबसाइट पे इनके जाके ज़िलों के चेक करते रहिएगा, वहाँ से अपडेट आपको मिलते रहते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये काम जरूर कीजिएगा आप लोग। उसका लिंक जो है वो सारा डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है। जी हाँ, वैसे लिंक खोजना नहीं है, आप गूगल पे सर्च करेंगे Darbhanga dot N I C dot in तो आप इसके वेबसाइट पे चले जाएंगे और वहाँ पे जाके चेक कर लीजिएगा कि कब तक आएगी वैकेंसी। वैसे अभी कोई अपडेट नहीं दिया गया है फ़िलहाल, ये एक पेपर न्यूज़ है जो कि मैंने आपको शेयर किया है। अब जो भी छात्र इसके लिए आवेदन करने योग्य हैं वो इसका इंतज़ार करेंगे ज़रा, और जब तक इसकी वैकेंसी आती है मैं आपको अपडेट कर दूंगा अपने चैनल के माध्यम से। जब भी आएगी आप फॉर्म भर के इसको अप्लाई भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही था दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का।